नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। अभी तक पूरी दुनिया में G20 शिखर सम्मेलन की चर्चा हो रही थी, लेकिन जैसे ही ये बैठक खत्म हुई है, रूस यूक्रेन युद्ध के बीच एक बड़ी खबर आ रही है कि North Korea का तानाशाह Kim Jong Un मंगलवार को ट्रेन से रूस पहुंच गया है। दक्षिण कोरियाई सेना ने एक ब्रीफिंग में ये जानकारी दी है। अमेरिकी अधिकारियों के अनुसार रूसी राष्ट्रपति पुतिन यूक्रेन के खिलाफ युद्ध के लिए उत्तर कोरिया से हथियारों की मदद मांग सकते हैं। अलग अलग समाचार एजेंसियों के मुताबिक उत्तर कोरिया की आधिकारिक समाचार एजेंसी ने कहा है कि किम रविवार दोपहर को राजधानी प्योंगयांग से अपनी स्पेशल ट्रेन से रूस के लिए रवाना हुए थे। किम के साथ देश की सत्तारूढ़ पार्टी, सरकार और सेना के कुछ सदस्य भी शामिल हैं। दक्षिण कोरिया के रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता जियोन हा ग्यू ने मंगलवार को एक ब्रीफिंग में कहा कि किम की ट्रेन मंगलवार तड़के रूस में दाखिल हुई। किम के प्रतिनिधिमंडल में उनके विदेश मंत्री चोए सन हुई, कोरियाई पीपुल्स आर्मी मार्शल री प्योंग चोल और पाक जोंग चोन समेत उनके शीर्ष सैन्य अधिकारी शामिल हैं। जापानी प्रसारक TBS ने अज्ञात रूसी क्षेत्रीय अधिकारियों के हवाले से बताया है कि किम की ट्रेन सीमा पार कर सीमावर्ती शहर खासन पहुंची है। रूस की तास समाचार एजेंसी के अनुसार पूर्वी रूसी शहर व्लादिवोस्तोक में बुधवार तक चलने वाले एक अंतर्राष्ट्रीय मंच में भाग लेने के लिए पुतिन सोमवार को यहां पहुंचे थे। यह प्योंगयांग से लगभग 425 मील 680 किलोमीटर उत्तर में स्थित एक शहर है। 2019 में किम के साथ पुतिन की पहली मुलाकात इसी जगह पर हुई थी। जानकारी के लिए बता दें कि कोविड-19 महामारी के बाद किम की यह पहली विदेश यात्रा है। किम ने पुतिन, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ पिछली बैठकों के लिए भी अपनी स्पेशल ट्रेन का ही उपयोग किया था। सबसे बड़ा सवाल है कि North Korea का ये तानाशाह Kim Jong Un ट्रेन से क्यों यात्रा करते हैं? ऐसे समय में जबकि दुनिया चांद पे पहुंच रही है, भारत का चंद्रयान 3 वहां उतर गया, फ्लाइट की सुविधाएं हो गई और बहुत सारी सुविधाएं हो गई, इसके बावजूद ये Kim Jong Un ट्रेन से क्यों यात्रा करते हैं? तो आपको बता दें कि इनके पिता किम जोंग इल ने उत्तरी कोरिया पर 1994 से 2011 तक शासन किया था। वो हवाई यात्रा से डरते थे, इसलिए ज़रूरी होने पर वो ट्रेन से ही यात्रा करते थे। किम के बारे में भी कुछ ऐसी ही धारणाएं हैं। किम जोंग इल पुतिन के साथ बैठक के लिए 2001 में मास्को के लिए 10 दिन की यात्रा की थी। उस यात्रा में रूसी सैन्य commander Konstantin Pulikovsky Kim Jong Il के साथ थे। उन्होंने अपने संस्मरण ओरिएंट एक्सप्रेस में इस ट्रेन के बारे में विस्तार से बताया है। Kim Jong Un की ट्रेन का नाम ताई यांगहो है। यह शब्द सूर्य के लिए इस्तेमाल होने वाला कोरियाई शब्द है। इसे उत्तर कोरिया के संस्थापक किम इल सुंग से भी जोड़ा जाता है। ट्रेन से लंबी दूरी की यात्राएं करने का रिवाज Kim Jong Un के दादा किम इल सुंग ने शुरू किया था। वो वियतनाम और पूर्वी एशिया के देशों की यात्रा पर ट्रेन से ही जाते थे। यानी पहले दादा ने ट्रेन की यात्रा शुरू की, फिर पिता ने उसे बरकरार रखा और अब पोता और बेटा इसे बरकरार रखे हुए हैं। इस लग्जरी ट्रेन की सुरक्षा में बड़ी संख्या में जवान तैनात रहते हैं। वो ट्रेन के रूट और उसके बीच में आने वाले स्टेशनों की बम और अन्य खतरों से लेकर के सारे खतरों की जांच पड़ताल करते हैं। आपको बता दें कि मौजूदा दौर में जबकि लंदन की हाई स्पीड ट्रेन की रफ्तार 200 किलोमीटर प्रति घंटा और जापान की बुलेट ट्रेन की रफ्तार 320 किलोमीटर प्रति घंटा है, ऐसे समय में जो तानाशाह है उसकी ट्रेन की रफ्तार सिर्फ 59 किलोमीटर प्रति घंटा यानी कि 37 मील प्रति घंटा है। ऐसे में व्लादिवोस्तोक की उनकी पूरी यात्रा होने में एक दिन का समय लगा है। Kim Jong Un को 1180 किलोमीटर लगभग 733 मील की इस यात्रा को पूरा करने में ये समय लगा है। ये ट्रेन भारी बख्तरबंद सुरक्षा के कारण 25 मील प्रति घंटे की रफ्तार से चल पा रही है, लेकिन एक डर है जिसकी वजह से वो इस ट्रेन का इस्तेमाल तानाशाह करता है। रहिए न बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.